यूट्यूब चैनल हमने अपना चैप्टर नंबर टू स्टार्ट किया हुआ है, जिसका नेम है structure of atom जिसमें हमने अब तक कैथोड रेज की डिस्कवरी पढ़ ली है कि हमारे पास सर विलियम क्रुक ने किस तरह जो है वो कैथोड रेज हमारे पास डिस्कवर की थी, ठीक है? आज हमारा जो टॉपिक है डिस्कशन का वो है discovery of Canal rays मतलब कि discovery of proton ठीक है? जब सर विलियम क्रुक ने सबको मतलब बताया कि जी मैंने डिस्कवर कर लिया कि हमारे पास कोई एक रेज़ हैं जिनका नेम उसने रखा था कैथोड रेज़ कैथोड रेज़ इसलिए नेम रखा था क्योंकि वो कैथोड से प्रोड्यूस होती थी और एनोड की तरफ जो है वो मूव करती थी और उनका चार्ज क्या था, वो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स थे। इलेक्ट्रॉन हमारे पास नेगेटिवली चार्ज होते हैं ना। तो फिर क्या हुआ, जब फर्दर साइंटिस्ट ने उसके ऊपर वर्कआउट किया, उसको मज़ीद उसको जांचने की कोशिश की कि आया ये experiment ठीक है या नहीं है, तो हमारे पास इन 1886 एक साइंटिस्ट आते हैं गोल्डस्टाइन, ठीक है। गोल्डस्टाइन क्या ऑब्जर्व करते हैं कि कैथोड रेज के साथ साथ एक स्पेसिफिक टाइप की और किस्म की हमारे पास जो है वो रेज प्रोड्यूस हो रही हैं जिसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है किससे, कैथोड रेज से, ठीक है। मतलब कि कैथोड रेज अगर हमारे पास कैथोड से एनोड की तरफ मूव कर रही थी तो एनोड रेज हमारे सॉरी हमारे पास जो Canal rays हैं जिनको उन्होंने नेम Canal rays का दिया, Canal rays हमारे पास जो है वो ऑपोजिट टू कैथोड रेज जो है मूव कर रही थी। मतलब कैथोड मूव कर रहा था, कैथोड रेज मूव कर रही थी कैथोड टू एनोड, और Canal rays मूव कर रही है एनोड टू कैथोड, जिसका क्या, जिससे ये शो हुआ कि अगर हमारे पास हमारे पास जो कैथो, कैथोड रेज थी वो नेगेटिवली चार्ज हैं तो एनोड रेज हमारे पास पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं, ठीक है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसको कंफर्म करने के लिए कि आया ये मेरा जो ऑब्जर्वेशन है, ये मेरी ऑब्जर्वेशन ठीक भी है या गलत है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसी तरह की एक discharge tube ली जिसमें उन्होंने गैस फिल की, उसका टेम्परेचर सॉरी प्रेशर उसका कम रखा गया। लेकिन एक तब्दीली उन्होंने क्या की, हमारे यहाँ पर जब सर विलियम क्रुक ने experiment परफॉर्म किया था तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने सिंपल कैथोड लिया था, एक इलेक्ट्रोड शीट ली थी, ठीक है। लेकिन हमारे पास क्या है, यहाँ पर हमारे पास गोल्डस्टाइन ने कैथोड लिया जिसको आप नेम देंगे परफोरेटेड कैथोड। परफोरेटेड कैथोड में छोटे छोटे से होल्स होते हैं, ठीक है। आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पर होल्स बनाए हैं। तो अब क्या हुआ कि जब हमारे पास, और उसी तरह उसको बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया गया, एनोड हमारे पास पॉजिटिव था, कैथोड हमारे पास नेगेटिव था। तो क्या किया, जैसे उन्होंने उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास की तो उन्होंने क्या देखा कि कैथोड रेज तो प्रोड्यूस हो रही हैं, ठीक है, लेकिन एक स्पेसिफिक रेज प्रोड्यूस हो रही हैं जो इस परफोरेटेड कैथोड के होल से गुजरने के बाद जब discharge tube से टकराती हैं तो एक स्पेसिफिक किस्म का ग्लो प्रोड्यूस होता है। तो क्या हुआ, यहाँ से क्या पता चला कि हमारे पास कैथोड रेज के साथ साथ एक स्पेसिफिक रेज और हैं जिनको नेम दे दिया गया Canal rays का, ठीक है। अब इनको Canal rays का नेम क्यों दिया गया? आपने कभी नहर में से पानी गुजरते हुए देखा या कभी किसी डैम में से पानी गुजरते हुए देखा हो, तो आप देखेंगे कि वो उन होल्स में से पानी गुजरता है। तो क्या है, ये बिल्कुल बैंक ऑफ कनाल की तरह जो हमारे पास इन इन परफोरेटेड होल्स में से जो है हमारे पास जो है वो रेज गुजरी होती है, इसीलिए इसको नेम दे दिया गया था किसका, Canal rays का। अब जिस तरह कैथोड रेज की कुछ प्रॉपर्टीज़ थी, इस वर्ल्ड में जितनी भी चीज़ें हैं उन सबकी एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो उनको स्पेसिफिक बनाती है, स्पेशल बनाती हैं, डिफरेंट बनाती हैं दूसरी चीज़ों से, ठीक है। तो आपके पास Canal rays की भी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी जो है वो कैथोड रेज से मिलती जुलती है। कैथोड रेज भी हमारे पास स्ट्रेट लाइन में मूव करती थी, ठीक है। अब Canal rays भी हमारे पास स्ट्रेट लाइन मूव करेंगे बट ऑपोजिट टू कैथोड, ठीक है। कैथोड रेज क्या थी? कैथोड रेज आपके पास थी कैथोड से एनोड की तरफ, ये रेज एनोड से कैथोड की तरफ मूव करती हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि जो आपके पास नेगेटिव रेज होंगी वो पॉजिटिव साइड की तरफ जाएंगी, इसी तरह जो पॉजिटिव रेज होंगी वो नेगेटिव एंड की तरफ जाएंगी। तो क्या है, आपके पास ये रेज कैथोड रेज से ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं लेकिन इन स्ट्रेट लाइन, ठीक है। उसके बाद क्या है, they are deflected in an electric and magnetic field showing that they are positively charge. जब जो है आपके पास, क्योंकि इसमें से इलेक्ट्रिक करंट गुजारा जा रहा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ साथ मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होगी, तो इनकी ये डिफ्लेक्ट कर जाती हैं, अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेती हैं। तो इनका डिफ्लेक्शन क्या शो करता है कि ये आपके पास क्या है, नेगेटिवली चार्ज्ड हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, these rays are originate when the cathode rays collide with the remaining gas molecules. अब क्या है, जब कैथोड रेज हमारे पास, मैंने यहाँ पर जो कैथोड रेज है उसको ब्लू लाइन से शो किया, डॉटेड लाइन से, और जो Canal rays है उनको रेड से। अब क्या है, जब कैथोड रेज एनोड की तरफ मूव कर रही होती हैं तो आपको पता था कि discharge tube में हमने गैस फिल की हुई थी, तो उस गैस पार्टिकल्स के साथ जब हमारे पास कैथोड रेज टकराती थी तो क्या होती थी, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल लेती थी, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी की वजह से वो पार्टिकल्स हो जाते थे पॉजिटिव, ठीक है। उनके ऊपर क्या आ जाता था, पॉजिटिव चार्ज आ जाता था, जिसकी वजह से ये रेस प्रोड्यूस हुई, ठीक है। तो यहाँ पर एक इक्वेशन की फॉर्म में देखो, ये हमने मॉलिक्यूल रख लिया और जब इस मॉलिक्यूल में से इलेक्ट्रॉन गुजरेगा, इसके साथ कोलाइड करेगा, तो क्या देखते हैं कि यहाँ पर वो एक इलेक्ट्रॉन था, उसने एक इलेक्ट्रॉन साथ निकाल लिया और ये आपके पास क्या हो गया, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल बन गया, ठीक है। उसके बाद क्या है, canal rays are positively charge and their charge to mass ratio depends on the nature of the gas. Canal rays हमारे पास पॉजिटिवली चार्ज हैं। आपके पास जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का चार्ज टू मास रेशियो निकाला था।
यहाँ पर Canal rays का जो चार्ज टू मास रेशियो है वो डिपेंड करती है कि किस किस्म की, किस नेचर की गैस आपने discharge tube में फिल की थी, ठीक है। आप किस, अ, नेचर की गैस को फिल, अ, कर रहे हो उसकी नेचर पर डिपेंड करेगा आपकी उस गैस से प्रोड्यूस होने वाली Canal rays के चार्ज टू मास रेशियो का। उसके बाद क्या है, the mass of these particles was equal to proton H positive. अगर आप हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन एटम है, ठीक है, उसमें से अगर आप एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल लेते हैं ना तो ये पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है। तो जब आपने कि इन, इन चा-, इन पार्टिकल्स का मास चेक किया ना तो वो बिल्कुल इक्वल था एक हाइड्रोजन के पॉजिटिव आयन के, ठीक है। फिर क्या है, mass of proton is one eight, one eighteen, sorry, eighteen forty times greater than the mass of electron. क्या है कि मैस जो है, मास ऑफ proton ज़्यादा है, 1840 गुना ज़्यादा है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से, ठीक है। आप क्या देखते हो कि सर, अ, अ, गोल्डस्टाइन आपके पास आते हैं इन 1886 में और वो क्या ऑब्जर्व करते हैं कि कैथोड रेज के साथ साथ एक अलग किस्म की आपके पास रेज प्रोड्यूस हो रही हैं जो कि पॉजिटिवली चार्ज हैं, जो कि मूव करती हैं opposite in direction to the cathode rays. फिर उसके बाद उन्होंने उसके ऊपर जो है वो Experiment परफॉर्म किया और उसके बाद उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ दिए गए, वो प्रॉपर्टीज़ भी हमने देख लिया, हमने कंप्लीट जो है Experiment भी देख लिया। तो इस तरह कैथोड रेज मतलब कि इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी के बाद सर गोल्डस्टाइन ने आपके पास डिस्कवर किया था proton. Thank you so much. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।